हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम class 9th का सामाजिक विज्ञान का जो वार्षिक परीक्षा का पेपर है, जो कि शिक्षा निदेशालय के द्वारा दिया गया है, उस question paper को सोल्व कर रहे हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर जो दिए गए हैं और इससे आपको आपका पैटर्न भी पता चल जाएगा। 80 नंबर का पेपर है, 3 घंटे का इसका समय है और ये डीओई के द्वारा दिया गया है, समा जो शिक्षा निदेशालय है वहाँ से दिया गया है। तो फटाफट हम question paper को समझते हैं। एक बार आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके अपने टाइप्स देख लीजिए कि किस किस तरह के क्वेश्चन आपके यहाँ पर आने वाले हैं। अब हम देखते हैं, स्टार्ट करते हैं question paper. सबसे पहले देखो क्या कहा गया है क्वेश्चन नंबर 1 में, क्या कहा गया है, गलत मिलान की पहचान कीजिए। Choose the incorrect pair. Annapurna Nepal, Gurla Mandhata Nepal, Dhaulagiri Nepal, Kanchenjunga Nepal. तो देखो यहाँ पे अन्नपूर्णा और हम बात करते हैं धौलगिरी, कंचनजंगा, ये सभी जो है जो पहाड़ की मतलब माउंटेन्स जो है ये सब नेपाल में आती है, लेकिन जो गरुला मंधाता है वो नेपाल में नहीं आता। तो बी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राकृतिक प्राथमिक क्षेत्र की क्रिया है, which is the following a primary sector activity. तो इसका आंसर हो जाएगा ए, कृषि, एग्रीकल्चर। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या कहा गया है, स्तंभ क और ख में मिलान करके सही का विकल्प हमें लिखना है। तो देखो यहाँ पे हम हिंदी या इंग्लिश दोनों में ही देख लेते हैं। फर्स्ट क्या, चर्च द्वारा लगाए जाने वाला कर। तो देखो चर्च द्वारा लगाए जाने वाले कर को हम यहाँ पर कहते हैं टाइड, उसको क्या कहा जाता है, टाइड कहा जाता है। राजा द्वारा लगाए जाने वाला कर यहाँ पे क्या हो जाएगा, टाइल हो जाएगा। उसके बाद बास्तीन के किले का जो पतन है वो 1789 में हुआ था और फ्रांस का गणतंत्र यहाँ पर 1792 में हुआ था। तो इसका करेक्ट ऑप्शन सी आ जाएगा। यहाँ पे देखो सी में क्या कहा गया, फर्स्ट में बी हो जाएगा, सेकंड में डी हो जाएगा, थर्ड में ए और फोर्थ में सी। तो फर्स्ट में बी, देखो यहाँ पे कोई एरो लगा के बताती हूँ, फर्स्ट में बी हो जाएगा, सेकंड में यहाँ पे डी हो जाएगा, थर्ड में यहाँ पे ए हो जाएगा और फोर्थ में यहाँ पर सी हो जाएगा। सेम यही इंग्लिश में भी होगा, बस इंग्लिश के अंदर यहाँ पे क्या किया गया, थोड़ी सी यहाँ जो लिखा गया है उसके अंदर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई। एक बार रिवाइज कर देख लेते हैं। Tax levied by the church is called tithe, tax levied by the state is called tails. Fall on the fort of the Bastille 1789, France becoming republic 1972। तो यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा, ये इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, करेक्ट मतलब सीक्वेंस हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 में देखो क्या कहा गया है, दी गई जानकारी के आधार पर नदी की पहचान करनी है। लंबाई 860 किलोमीटर है, उद्गम स्थान छत्तीसगढ़ की उच्च भूमि है और अपवाह क्षेत्र झारखंड और उड़ीसा। मतलब ऐसी नदी जो 860 किलोमीटर लंबी हो, छत्तीसगढ़ में हो और झारखंड और उड़ीसा उसके रास्ते में आता हो, तो ऐसी एक ही नदी है जिसका नाम है बी महानदी। इंग्लिश में भी एक बार देख लेते हैं, इसमें क्या आ जाएगा, इसमें आ जाएगा महानदी। देखो क्या है, length 8060 kilometre, highland of the Chhattisgarh and Jharkhand and Orissa आता हो। अगर हम कृष्णा नदी की बात करें तो उसकी जो लंबाई है वो है 14 किलोमीटर और हम यहाँ पे बात करते हैं कावेरी की तो उसकी है 760। तो महानदी का आप याद ही रखिए 860 किलोमीटर इसकी लेंथ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में आपको गलत जो शब्द है उसकी क्या करनी है, पहचान करनी है। देखो निम्नलिखित में से गलत कथन की पहचान कीजिए। मानव पूंजी और भौतिक पूंजी से श्रेष्ठ है। तो देखो ये बात तो बिल्कुल सही है कि जो मानव है, यहाँ पे एक बार पहले हिंदी में कर लेते हैं फिर इंग्लिश में करते हैं। मानव जो है वो पूंजी भूमि हो या चाहे भौतिक पूंजी उससे श्रेष्ठ है, तो ये कथन सही है। बेहतर शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए मानव पूंजी का निर्माण किया जाता है। बिल्कुल मानव पूंजी का निर्माण क्यों किया जाता है? बेहतर सुविधाओं के लिए। उत्पादन के लिए मानव पूंजी की कोई भूमिका नहीं है। डी क्या कहता है? मानव पूंजी में निवेश उच्च उत्पादक का कारण बनता है, तो ये सही है। ये ऑप्शन यहाँ पे क्या है? गलत है, तो सी आंसर हमारा जो सही हो जाएगा। एक बार इंग्लिश में भी रीड कर लेते हैं। Identify the incorrect statement in the following. Human capital is superior than the land and physical capital. Human capital क्या है? लैंड और फिजिकल कैपिटल सुपीरियर है। Human capital can be form investing in education and health. Education और हेल्थ को फैसिलिटीज देकर ह्यूमन कैपिटल को क्या किया जाता है? इन्वेस्ट किया जाता है और बढ़ाया जा सकता है। डी क्या कहता है? Invest in human capital in reason to the high productivity को भी बढ़ाया जा सकता है। Human capital does not have any role of the production, तो ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। तो उन्होंने इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही पूछी है, सी यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कहा है? महात्मा गांधी जी के विचारों को पढ़कर पूरा वाक्य कीजिए। देखो क्या कहा गया, मैं भारत के लिए ऐसा संविधान चाहता हूं जो उसे गुलामी और अधीनता से मुक्त करे। मैं ऐसे भारत के लिए प्रयास करूंगा जिसमें सबसे गरीब व्यक्ति भी अपना माने, व्यक्ति भी अपना माने और लगे कि देश को बनाने में उसकी भागीदारी हो। ऐसा भारत जिसमें सभी समुदाय के लोग पूरे मेल जोल से रहें। तो देखो यहाँ पे क्या कहा गया, महात्मा गांधी जी के सपनों में भारत गरीब भी अमीर हो जाएंगे, समाज में सभी व्यक्ति को भागीदारी होगी, गरीब एवं अमीर के मध्य खाई नहीं होगी, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सी आंसर देखो, हालांकि डी में भी कहा है कि भागीदारी होगी, लेकिन मेन यहाँ पे कहा गया है अमीर और गरीब के बीच में कोई डिफरेंस नहीं होगा, तो सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। इंग्लिश में एक बार रीड कर देते हैं। I shall try a constitution which was released India from a threat and the president. I shall work an Indian in which poorest shall feel that it is their country is choose making they have an effective voice. And Indian which as community shall live in perfect harmony. तो देखो यहाँ पे क्या कहा गया, मेनली ये कहा गया कि कोई गरीब और कोई अमीर के बीच में कोई डिफरेंशिएशन नहीं होगा। C answer, there will be no differentiation between rich and poor. C answer यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। हालांकि बी क्वेश्चन भी हम यहाँ पे लगता है कि all the people society will have the effective voice, ये भी होना चाहिए, लेकिन सी आंसर क्योंकि मेनली यहाँ पे क्या है, पुअर और रिच के बारे में बोला गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या कहा गया है, एच वाई वी बीजों का मुख्य उद्देश्य क्या है? हाई हिल वेराइटी, क्या हो जाएगा? हाई हिल वेराइटी। तो इनका हाई हिल वेराइटी का मेन जो उद्देश्य है वो क्या होगा? The main aim of the H Y V of seed is. तो सेवन में प्रति पौधा अनाज की मात्रा में वृद्धि करना, कीटनाशक का अधिक प्रयोग करना, प्रति पौधा अनाज में कमी या रासायनिक उर्वरकों का उपयोग। तो ए आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, increase the yield in the grain plant. देखो हाई यील्ड वेराइटी मतलब कि ज़्यादा अच्छे बीज बनाना ना, अच्छे यील्ड मतलब कि उत्पादन करना, तो क्या होगा? प्रति पौधा अनाज की मात्रा में वृद्धि, increase in the yield of a grain per plant. Next question number eight देखते हैं, इनमें से कौन सा कथन भारतीय संविधान के संदर्भ में सही नहीं है? भारतीय संविधान समतामूलक समाज की स्थापना करता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग कौन सी लाइन सही नहीं है, कौन सा स्टेटमेंट, उसे हमें देखना है। Indian constitution is a society based equality, ये क्या है? एकदम करेक्ट है। सेकंड देखिए, Indian constitution espouse democratic system, लोकतांत्रिक शासन पर भी प्रगति पे बल देता है, ये भी सही हो जाएगा। भारतीय संविधान में अपने नागरिकों में बंधुता के विकास पर बल देता है। Indian constitution espouse fraternity among the citizen, ये भी सही है। नेक्स्ट देखिए, उपरोक्त सभी, तो क्या है? सभी के सभी यहाँ पे क्या है? सही है, तो डी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या कहा गया है कि इस राज्य की एक राज के गांव की कुल जनसंख्या है पाँच हजार। उन्नीस बीस के दौरान उस गांव में जन्म लेने वाले शिशुओं की कुल संख्या है बीस। कुल संख्या कितनी है? बीस। अब जब संख्या बताई जाती है तो वो किस पे बताई जाती है? वो हजार पर बताई जाती है। तो देखो हजार पे बताई जाएगी। तो अब उन्होंने कहा है कि गांव की जो जन्म दर है वो आपको क्या करनी है, बतानी है। तो देखो अगर इस तरह से हम करते हैं तो देखो यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग आ रहा है क्योंकि टू परसेंट आ रहा है आंसर अगर हम देखते हैं तो इस क्वेश्चन का भी हम इसको थोड़ा भी लास्ट में सॉल्व करेंगे, पहले हम ये बाकी के क्वेश्चंस कर लेते हैं। ठीक है, हम टेंथ क्वेश्चन देखते हैं। देखो टेंथ क्वेश्चन में क्या कहा गया है, टू ट्रीटाइजेज ऑफ गवर्नमेंट नामक पुस्तक किसने लिखी थी, मतलब the who wrote the book two treatise of the government. तो इसका आंसर आ जाएगा जॉन लॉक ने। सी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा, जॉन लॉक ने ये पुस्तक लिखी थी, ये बुक लिखी थी। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अच्छे से इसको समझ के लर्न कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन में देखो वही दिया गया, एक सेंटेंस दिया गया है, एक स्टेटमेंट दी गई है और उसका रीजन दिया गया है। तो देखो सबसे पहले हम हिंदी में रीड करते हैं क्या कहा गया है ध्यान से। फ्रांसीसी उपनिवेशों में दास प्रथा का उन्मूलन जैकोबिन शासन के क्रांतिकारी सुधारों में से एक था। फ्रांसीसी उपनिषदों में दास प्रथा का उन्मूलन करना मतलब उसे खत्म करना जैकोबिन शासन के क्रांतिकारी सुधारों में से एक था। ये क्या है? सही स्टेटमेंट। दासों के साथ बेहद ही खराब व्यवहार होता था, ये भी क्या है? सही है। देखो क्योंकि दासों के साथ ही खराब व्यवहार होता था इसीलिए तो उन्होंने ये किया था ना। तो यहाँ पे दोनों ही सही है और जो संकल्पना है सही व्याख्या करती है। तो ए आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। एक बार इंग्लिश में भी देख लेते हैं क्या कहा गया है। One of the most revolutionary social reform in the Jacobin regime was the abolition in slavery in the French colonies. And इसका रीजन क्या है? Slaves were treated very badly. तो ए आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखते हैं, इसी तरह से एक संकल्पना दी गई है, भवन एक स्थायी पूंजी है, बिल्कुल सही बात है। उत्पादन में भवन का कई वर्षों तक उपयोग होता है। भवन एक स्थायी पूंजी है क्योंकि उत्पादन में भवन का कई वर्षों तक उपयोग होता है। तो देखो ये भी क्या हो जाएगा? सही कि उत्पादन एक बार भवन बनने में टाइम लगता है लेकिन एक स्थायी पूंजी बन जाती है और उसका उपयोग कई वर्षों तक किया जाता है। तो ए आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। इंग्लिश में देखते हैं, building is a fix capital, बिल्कुल building is a fix capital सही है क्योंकि because building are use to production of many years, क्योंकि लंबे टाइम तक इसका यूज किया जाता है। तो ए आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा?
सही हो जाएगा। यहाँ पे हम लिखेंगे ए आंसर यहाँ पे क्या है, सही है। एक्सप्लेनेशन और रीजन दोनों ही क्या है, सही है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखो थर्टीन में क्या कहा गया, भारत एक प्रभुत्व संपन्न देश है, कोई भी देश भारत का आदेश नहीं दे सकता है। देखो क्या कहा गया कि भारत एक क्या है, प्रभुत्व संपन्न देश है, ये बात भी सही है, कोई भी देश भारत को आदेश नहीं दे सकता है। तो ये दोनों लाइन दोनों ही सही है, लेकिन सही व्याख्या नहीं है। तो बी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। देखो क्या कहा गया है, India is a sovereign country, no country can order India. तो बी आंसर की दोनों स्टेटमेंट सही है बट करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। फोर्टीन में देखते हैं, फोर्टीन में क्या कहा गया है यहाँ पर, एक सेकेंड देखते हैं। देखो थर्टीन में भी क्या है, यहाँ पे ए आंसर आ जाएगा कि करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, थर्टीन में भी ए ही आ जाएगा, ध्यान से देखिएगा। फोर्टीन की हम बात करते हैं तो फोर्टीन में देखो क्या कहा गया है, ब्रह्मपुत्र एक सदानीर नदी है, ब्रह्मपुत्र हिमालय की नदी है। तो यहाँ पे देखो क्या कहा गया कि दोनों संकल्पनाएं तो सही है, दोनों बातें सही कही गई है, कारण भी, लेकिन जो कारण है वो सही नहीं है। भी सह भी सही है, क्या भी सही है, लेकिन जो संकल्पना की व्याख्या नहीं करता है, तो यहाँ पे भी आंसर आ जाएगा। देखो एक बार फिर देखते हैं, Brahmaputra is a perennial river, Brahmaputra is a Himalaya river. तो दोनों स्टेटमेंट जो बोली गई है वो सही है, लेकिन रीजन इसका सही नहीं है दिया, तो यहाँ पे बी क्वेश्चन आएगा। फोर्टीन में बी आंसर होगा, बाकी में ए ही आएगा। अब देखते हैं फिफ्टीन में क्या कहा गया। फिफ्टीन क्वेश्चन रिपीटेड है। देखो यहाँ पे क्या कहा गया है कि भारत गलत जो है उसे हमें देखना है, तो उत्पादन में मानव पूंजी की भूमिका होती है। जो फिफ्थ क्वेश्चन था वही यहाँ पे हो जाएगा, सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आपको क्या है, गलत कथन की पहचान करनी है, तो ये क्वेश्चन रिपीटेड है। नेक्स्ट देखते हैं हम आगे यहाँ पे सिक्सटीन क्वेश्चन। देखो सिक्सटीन क्वेश्चन में क्या कहा गया है, फ्रांस की नेशनल असेंबली द्वारा किए गए सुधारों के संदर्भ में नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प को चुनिए। Choose the correct option from the option by the given below reference in the correct measure in the National Assembly of France. तो देखो फर्स्ट क्या है, सामंती व्यवस्था का अंत, ये तो है, देखो तीनों में ही ये कथन है तो ये सही है। चर्च द्वारा किए जाने वाले करों को भी समाप्त किसने किया था, ये भी सेकंड जो है इन्होंने ही किया था, फ्रांसीसी यहीं से असेंबली से ही हुआ था। चर्च के स्वामित्व वाली भूमि को चर्च के पास रहने दिया, ये काम भी इसने किया, तो सभी कथन डी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही होगा। उसके बावजूद भी ये क्वेश्चन क्या है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, तो आंसर इसका डी होना चाहिए। लेकिन अगर कुछ आ, आ, कुछ भी चेंजेस होगा तो मैं आपको जो आ, कमेंट है या जो जहाँ पे कमेंट दिए जाते हैं वहाँ पे इसका आंसर आपको लिख कर दे दूंगी, लेकिन अभी तक इसका आंसर डी ही है, चेक करके अच्छे से आपको बता दूंगी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं, सेवनटीन में क्या कहा गया है, एक सेकेंड देखो क्या कहा गया सेवनटीन को, एक सेकेंड, क्वेश्चन बहुत लेंथी है, आपके पढ़ने में बहुत टाइम लगता है इनको ना। आ जाओ देखते हैं क्या है क्वेश्चन।
निम्नलिखित में से गलत कथन की आपको क्या करनी है, पहचान करनी है। गुजरात और अरुणाचल प्रदेश के स्थानीय समय में दो घंटे का अंतर है। There is a time gap of two hour between local time of Gujarat and the Arunachal Pradesh. ये जो स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है, गलत की आपको पहचान करनी है, ध्यान रखेंगे। सेकंड देखिए, 23 एंड हाफ डिग्री 30 उत्तर अक्षांश भारत को लगभग दो बराबर हिस्सों में बांटती है। 23 and 30 north latitude divide India almost two equal part, बिल्कुल इस तरह से बीच में जाती है और दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है, ये भी सही होगा। 82 एंड 30 पूर्व देशांतर भारत के गुजरात से होकर गुजरती है। 82 and 30 east longitude pass through the Gujarat, तो ये स्टेटमेंट गलत है। ये भी क्या करते हैं, इस तरह से सेंटर में गुजरते हैं और गुजरात इस तरफ आ जाता है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो सी आंसर हमारा सही हो जाएगा। और क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सातवां दे, बड़ा देश है, ये हमें पता ही है। India is the seventh largest country in the world in the basis of area. तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। 18 में क्या कहा गया है, जॉन ने स्नातकोत्तर तक की पढ़ाई की है लेकिन उसके पास कोई भी रोजगार नहीं है। बताइए कि वह किस रोजगारी, बेरोजगारी में आ रहा है। देखो पढ़ाई की है मतलब शिक्षित है लेकिन फिर भी बेरोजगार है। बी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। John has the post graduate but he does not have any work, which type of the unemployment is this? तो एजुकेटेड इन अनएम्प्लॉयमेंट, तो क्या आ जाएगा, बी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। 19 में देखिए क्या कहा गया है, पश्चिम तटीय मैदान का दक्षिणी भाग, पश्चिम तटीय मैदान का दक्षिणी भाग क्या कहलाता है, मालाबार तट। The southern part of the western coastal plain, western coastal plain जो ये क्या कहलाता है, जो यहाँ पे इसको हम क्या कहते हैं, मालाबार तट, तो आ जाएगा द मालाबार कोस्ट। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है, ट्वेंटी क्वेश्चन में क्या कहा गया है, किस प्रकार गेहूं किस प्रकार की फसल है, तो गेहूं किस प्रकार की फसल है, रबी की फसल। Which type of the crop wheat, C answer आ जाएगा रबी। ये था हमारा सेक्शन ए जिसमें 20 क्वेश्चन थे और वन वन मार्क्स के थे। अब हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन, जो सेकंड सेक्शन है इसका खंड ख सेक्शन भी वेरी शॉर्ट आंसर टू, इसमें आपको आंसर देने हैं, टू नंबर का है हर क्वेश्चन ना। तो 21 क्वेश्चन देखिए, वनों का हमारे जीवन में कोई दो महत्व बताइए। बहुत ही आसान question, write any two importance of the forest in our life. अच्छा, इसके अथवा में देखते हैं 1878 में वन कानून के कोई दो महत्व बताइए, write any two importance of the forest act of 1878। तो ये दोनों ही क्वेश्चन हम साथ में करते हैं, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में ही आपको आंसर मिलेंगे यहाँ पे, लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ये देखते हैं। तो फर्स्ट का आंसर देखिए, हमें वनों से विभिन्न प्रकार की लकड़ी के उत्पाद प्राप्त होते हैं। इसके अलावा वायु के प्रदूषण को हटाने में भी सहायक है, वायु प्रदूषण को कम करने में वन की अहम भूमिका है। आश्रय देते हैं, छाया प्रदान करते हैं, हवा देते हैं, भोजन देते हैं, फल देते हैं, लकड़ी देते हैं, पानी देते हैं, दवा प्रदान करते हैं। मतलब इतनी सारी चीज़ें हैं, हमें ऑक्सीजन देते हैं, मतलब आप कुछ भी लिख सकते हैं, आपको दो पॉइंट लिखना है। तो ये क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन को कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए। ये क्वेश्चन आपको नंबर स्कोरिंग नंबर होता है, तो आप इसमें लिख सकते हैं हमें दवा देते हैं, हमें फ्रूट्स देते हैं, हमें खाना देते हैं ना, इस तरह से आप लिख सकते हो। कुछ भी लकड़ी देते हैं, दवाइयाँ देते हैं, ठीक है।
बहुत ही आसान क्वेश्चन। अब देखते हैं इसका सेकंड क्वेश्चन, देखो क्या कहा गया था। वन 1878 के वन अधिनियम में वनों को आरक्षित और संरक्षित वनों में विभाजित किया गया। सबसे पहले 1800 में क्या होता है, एक तो वनों को आरक्षित वनों में और संरक्षित वनों में विभाजित किया गया। आरक्षित वन वे थे जिनमें कोई प्रवेश नहीं कर सकता, तो उनको बचाया गया, मतलब वहां पे कोई प्रवेश नहीं कर सकता। संरक्षित वन थे जिनका उपयोग ईंधन की लकड़ी के लिए लघु वन उपज में संग्रह कर सकते थे। तो उनका उपयोग कहाँ किया जाता है, ईंधन की लकड़ी के लिए भी, तो ईंधन के लिए जलाने के लिए भी तो लकड़ी चाहिए ना, तो वो कहाँ से आता था, संरक्षित वन से। और लघु वन उपज के संग्रह के लिए भी क्या किया जाते थे, वनों का उपयोग किया जाता था। कोई भी दो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अब हम इंग्लिश में भी देखते हैं। We also get different type of wood product from the forest. A part of this, they are also helpful in remaining pollutant in the air. Thus, the forest play an important role of reducing air pollution. सबसे पहले एयर पोल्यूशन को रिड्यूस करता है, प्रोवाइड शेल्टर एंड शेड भी देता है। They provide air, food, fruit, food, water and the medicines. Next देखो क्या कहा गया, the forest act in 1878 divide forest into reserve and protected forest. Forest reserve forest were those who are no one can could enter. कोई भी उसके अंदर एंटर, दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, और जो रिजर्व्ड है उसके अंदर कोई भी एंटर नहीं कर सकता है। जो प्रोटेक्टिव फॉरेस्ट है they could use to people to collection the fuel, wood and minor forest produce. मतलब उसके अंदर से आप सामान जैसे ईंधन वगैरह जो लकड़ी वगैरह ले सकते हो और उसके साथ में क्या कर सकते हो, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22, भारत में निर्धनता रेखा का निर्धारण किस प्रकार किया जाता है? How is the poverty line determine in India? आइए देखते हैं आंसर। देखिए किस तरह से भारत में निर्धनता रेखा का निर्धारण करते समय जीवन के निर्वाह के लिए खाद्य आवश्यकता, कपड़े, जूतों, ईंधन, प्रकाश, शैक्षिक, चिकित्सा संबंधी आवश्यकताओं पर विचार किया जाता है। देखो क्या कहा जा रहा है, एक बार फिर ध्यान से समझते हैं। भारत में निर्धनता रेखा का निर्धारण किस तरह से किया जाता है, ये देखा जाता है कि खाद्य की आवश्यकताएं, कपड़े, जूते, ईंधन, प्रकाश, शैक्षिक और चिकित्सा संबंधी आवश्यकताओं पर विचार किया जाता है। इन भौतिक मात्राओं को रुपए में उनकी कीमतों से गुणा कर दिया जाता है। दो प्रकार से किया जाता है, पहले उनकी जितनी आवश्यकताओं पे उनका खर्चा है उसको देखा जाता है, पहले उनकी आवश्यकताओं को देखा जाता है और उसके उस, उसके जो उतनी कीमत है उससे गुणा कर दिया जाता है और उसको क्या कहा जाता है, निर्धनता रेखा मानी जाती है, पॉवर्टी लाइन मानी जाती है। जो बेसिक नीड्स है उसको देखा जाता है, उस पर कितना खर्चा हो रहा है, कितना रुपया लग रहे हैं, उसको कैलकुलेट करके निर्धनता रेखा को मापा जाता है। While determine the poverty line in India, food requirement, clothing, footwear, fuel, light, education, medicine requirement, etc. are considered for the sustenance. These physical quantities are multiplied by the price in rupees. तो पहले उनकी जितनी ज़रूरत है उसको रिक्वायरमेंट को देखा जाता है, फिर उसको रुपए के साथ में मल्टीप्लाई कर दिया जाता है और एक्चुअल में जो रेट आता है उसको क्या कहा जाता है, निर्धनता रेखा या poverty line. Question number 24 देखिए क्या कहा गया है, 23 सॉरी, आदर्श आचार संहिता से आप क्या समझते हैं? What do you understand by the model code of conduct?
आदर्श आचार संहिता चुनावों के दौरान चुनाव प्रचार, सामान्य आचरण, बैठकों आदि पर दिशा निर्देश का एक समूह है। आदर्श आचार संहिता तब तक प्रभावी रहती है जब तक कि पूरी चुनाव प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती है। कोई भी राजनीतिक दल या उम्मीदवार जाति, धर्म के आधार पर वोट को सुरक्षित नहीं रख सकता है। मतलब देखो क्या कहा गया, आदर्श आचार संहिता, एक आचार संहिता तब लग जाती है जब भी वोट होने वाले होते हैं तो चुनाव प्रचार को लेके उनके आचरण, बैठकों आदि को दिशा निर्देश देने के लिए भी कब तक आप प्रचार कर सकते हैं। इस तरह से उसके बाद आप कोई ऐसे जैसे जॉब से रिलेटेड आप नहीं, जैसे कि वोट आने वाले हैं तो आप उससे पाँच दिन पहले आप जॉब का कोई ऑफर नहीं निकाल सकते हो किसी के लिए, या कोई आप रिसेशन नहीं दे सकते, कुछ मतलब ऐसा कर नहीं सकते कि उस समय आचार संहिता लग जाती है। तो आचार संहिता का मतलब है कि एक जो भी चुनाव से रिलेटेड जो भी प्रचार करना है आपको, उससे रिलेटेड बैठक करनी है, मीटिंग करनी है, उसके उसके संदर्भ में दिशा दिशा निर्देश दिए जाते हैं और ये तब तक प्रभावी रहते हैं जबकि पूरी चुनाव प्रक्रिया ना हो जाए। देखो आंसर में क्या आएगा, The model code of the conduct is a set of guideline and instruction of the campaigning, general conduct, meeting etcetera during election. The model code of conduct remain in force till the entire election process is completed. No political party and candidate can reserve vote on the basis of the caste and religions. Question number 24, न्यूनतम समर्थन मूल्य को परिभाषित कीजिए। Define minimum support price. देखिए, न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी वह दर है जिस पर सरकार किसानों से फसल खरीदती है। यह किसानों की उत्पादन लागत में कम से कम डेढ़ गुना अधिक होती है। तो न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या है, जिससे कि जो सरकार है वो किसानों से फसल खरीद रही है और इसके अंदर जितनी उसकी लागत हुई है, जितने उसने पैसे इन्वेस्ट किए हैं या जितना उसका खर्चा हुआ है, उससे डेढ़ गुना कम से कम क्या होनी चाहिए, अधिक होनी चाहिए। न्यूनतम समर्थन मूल्य किसी भी फसल के लिए वह न्यूनतम मूल्य है जिसे सरकार किसानों के लिए लाभकारी मानती है। मतलब अगर मान लो पचास रुपए की कोई चीज़ खरीदे तो सेवेंटी फाइव में क्या होगा, सरकार उसे खरीदेगी। तो इसके लिए सरकार क्या है, सरकार को भी होना चाहिए, किसानों को लाभकारी होना चाहिए, इसीलिए इसके माध्यम से किसानों को किसानों का इससे क्या मिलता है, समर्थन मिलता है। देखिए sir, minimum support price is rate in which the government buy crop in crop from farmer and it is at least one at least and half time of the farmer cost of the production. Minimum support price is that minimum price for any crop which the government consider beneficiary for the farmer and therefore support the farmer throughout it. 24 question हम कर चुके हैं। अभी ये थ्री नंबर के और फाइव नंबर के क्वेश्चंस बाद में करेंगे, पहले हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चंस कर लेते हैं जो कि है खंड ई, जो सेक्शन ई दिया गया है उसे हम करते हैं। देखो यहाँ पे क्या कहा गया है, एक पैराग्राफ दिया गया है जिसको भी रीड नहीं करेंगे, सिर्फ उसको समझ लेंगे। देखो क्या कहा गया, संविधान सभा के बारे में दिया गया है, उसके जो मेन अध्यक्ष थे वो B doctor B R Ambedkar थे, उसके बारे में बताया गया है। और यहाँ पे कहा गया है कि उसके लिए जितने भी बहस हुई या जितनी भी बात हुई इसे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली डिबेट कहा गया, जिसके बारह मोटे खंड थे और इसके पीछे क्या था, जितनी भी सोच विचार थे सभी रखे गए थे, जिससे कि इन बहस के, इन जो भी ये बहस हुई है इन दस्तावेजों का उपयोग किया जा सके। जितनी सारी बातें थी रिटर्न में की गई थी, जिनका क्या किया जाए, जब दस्तावेज बने, संविधान बने तो उसमें इसका यूज़ किया जाए। हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आ जाएगा, दोनों ही आंसर करवा दूंगी। तो देखो फर्स्ट का आंसर क्या कहा गया, फर्स्ट क्वेश्चन इसमें अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन जो है वो वन वन मार्क्स या लास्ट क्वेश्चन टू मार्क्स का है। तो देखो यहाँ पे क्या कहा गया फर्स्ट क्वेश्चन में, सब इंग्लिश में भी करवाऊंगी, संविधान सभा में हुई चर्चा और प्रस्तावों को किस नाम से प्रकाशित किया गया। तो देखो यहाँ पे साफ साफ दिया गया है कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली डिबेट के नाम से क्या किया गया, प्रकाशित किया गया। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आपको इसी पैराग्राफ में से आंसर लेने हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, संविधान की व्याख्या के लिए किस दस्तावेज का उपयोग किया गया? तो यहाँ से हम आंसर जो थर्ड का आंसर है हम यहाँ से लिख देंगे, सभा में पेश हर प्रस्ताव, हर शब्द वहाँ कई की गई बातों को रिकॉर्ड किया जाता था और संभाला जाता था। इसे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली डिबेट के नाम से बारह मोटे खंडों में प्रकाशित किया गया। इन्हीं बहस के हर प्रावधान के पीछे की सोच और तर्क को समझा जा सके। संविधान की व्याख्या के लिए इस बहस के दस्तावेजों का उपयोग किया जाता था। तो यहाँ से लेके यहाँ तक सीधे सीधे हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते, मतलब जो आंसर दिया गया उसी में से आंसर कर लेते हैं। एक बार इंग्लिश में भी हम देख लेते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है यहाँ पे, by which by what name were the discussion and proposal in the Constitution Assembly publish. तो देखो यहाँ पे लिखा गया है, यहाँ पे एक सेकंड मैं देख लेती हूँ, ये देखो यहाँ पे लिखा गया है, ये देखो ये ना द कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली डिबेट। तो फर्स्ट का आंसर हो जाएगा constitution assembly debate. Second question में कहा गया who was the chairman of the drafting committee of the constitution assembly. तो यहाँ पे साफ साफ देखो लिखा गया है doctor Bhimrao Ambedkar prepared a draft. तो ये हो जाएगा सेकंड का आंसर। थर्ड क्वेश्चन में देखो क्या कहा गया, which document is used to interpret constitution and why. तो यहाँ से देखो आ जाएगा इसका आंसर एवरी डॉक्यूमेंट। थर्ड का answer every document preserve presented and every word spoke in the constitution assembly has been recorded. हर जो भी बोला जा रहा था वो रिकॉर्डेड था एंड प्रिजर्व था। These are called constitution assembly debate. When printed these debate are twelve bulky volume. These debate provide the rationale behind every provision in the constitution. These are used to interpret the meaning of the constitution. ये हो जाएगा थर्ड का आंसर। अब देखते हैं next question, question number thirty five. Thirty five देखो क्या कहा गया है, उसी तरीके का यहाँ पे है, एक एक और दो नंबर का क्वेश्चन है। फर्स्ट का आंसर देखो क्या कहा गया है, जैकोबिन क्लब के बारे में दिया गया है। यहाँ पे जैकोबिन क्लब के नेता कौन थे? तो जैकोबिन क्लब के नेता मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर थे। तो फर्स्ट का आंसर आपको यहाँ से मिल जाएगा। सेकंड, जैकोबिन की लाल टोपी किसका प्रतीक था? तो देखो यहाँ पे लिखा है सौ कुलात पुरुष लाल रंग की टोपी पहनते थे जो स्वतंत्रता का प्रतीक थी। तो ये हो जाएगा सेकंड का आंसर। थर्ड देखो क्या कहा गया, फ्रांसीसी समाज में जैकोबिन क्लब का महत्व बताइए।
देखो यहाँ पे महत्व बताया गया है, उसके बारे में बताना है हमको। तो यहाँ से जैकोबिन के बड़े वर्ग में गोदी कामकारों की तरह धारीदार लंबी पतलून पहनने का निर्णय किया। ऐसे उन्होंने ऐसा समाज के फैशन को पस्त वर्ग खास तौर पर घुटने तक पहने जाते थे, ब्रिचीज पहनने वाले कुलीनों से खुद को अलग करने के लिए किया। इसीलिए जैकोबिन को सोकात के नाम से जाना जाता है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है बिना घुटने वाले। सोकात पुरुष लाल रंग की टोपी पहनते थे, जो स्वतंत्रता का प्रतीक है, लेकिन महिलाओं को ऐसा करने की अनुमति नहीं थी। यहाँ पे ये लिख सकते हैं। और इसके अंदर अगर वो पूछा जाए कि कौन कौन उसके हिस्से में आते थे, कौन कौन उसके लोग थे, तो आप ऊपर से भी इसको थोड़ा सा ऐड करके इसमें लिख सकते हैं। यहाँ पे एक बार इंग्लिश में भी देख लेते हैं हम यही Jacobin club, who, who is the leader of the Jacobin club. तो आपको देखो यहाँ पे आंसर मिल जाएगा, ये रहा मैक्सिमिलियन रॉबिन्सन। यहाँ से फर्स्ट का आपको आंसर मिल जाएगा। Second, what did the red cap in Jacobin symbolise, किसको सिंबलाइज करता था? यहाँ पे देखो ये रहा sans custom mens were wrote additional to red cap that symbolise liberty, किसको करते थे? लिबर्टी को, स्वतंत्रता को। Mention the importance of the Jacobin club in French society, तो उनका क्या, उनकी क्या विशेषता थी, क्या उनके बारे में कि उनके जो सेट ऑफ, अ, मतलब जो क्लोथ्स वो पहन रहे थे, यहाँ से लेके यहाँ तक आप इसमें लिख सकते हैं थर्ड का आंसर। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 36। अनुच्छेद को पढ़कर आपको देना है। हिमालय यहाँ पे पर्वत के बारे में बताया गया है, तो बहुत ही आसान है ये, इसको हम देखते हैं। देखो क्या कहा गया है, फटाफट इसका आंसर देखते हैं। पश्चिम से पूर्व तक हिमालय का वर्गीकरण किस आधार पर किया गया है? तो देखो ये रहा, पश्चिम से पूर्व तक हिमालय के क्षेत्रों के आधार पर विभाजित किया गया है। तो फर्स्ट का आंसर ये हो गया कि क्षेत्रों के आधार पर क्या किया गया है। फर्स्ट ही लाइन में इसका आंसर दिया गया है, मैंने अंडरलाइन कर दिया है। थोड़ा सा जो, अ, यहाँ पे स्क्रीन है मैंने छोटी कर ली है जिससे कि क्वेश्चन सारे इसके एक साथ में आ जाए। पंजाब हिमालय की किन दो नदियों के मध्य स्थित है? तो देखो यहाँ पे लिखा गया सतलुज एंड सन, यहाँ पे सतलुज एंड सिंधु के बीच स्थित हिमालय के भाग को पंजाब हिमालय के नाम से जाना जाता है। तो कौन सी दो नदियां हैं? सतलुज एवं सिंधु। पूर्वी पहाड़ियों की विशेषता बता-, बताइए। तो यहाँ पे देखो यहाँ से लिख देंगे आप थर्ड का आंसर। पूर्वी पहाड़ियां या पर्वत श्रृंखलाओं के नाम से जाना जाता है। ये पहाड़ियां उत्तर पूर्वी राज्यों से होकर गुजरती है तथा मजबूत बलुआ पत्थरों जो कि अवसादी शैल से बनी है, ये घने जंगलों से ढकी है तथा अधिकतर समांतर श्रृंखलाओं या घाटियों के रूप में फैली हुई है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक इसका आंसर हो जाएगा। एक बार इंग्लिश में भी देख लेते हैं। On what basis in Himalaya divide into from west to east. यहाँ से देखो Himalayas has been divide the basis of the region from the west to east. किसके रीजन कैसा है वहां पे उसके अकॉर्डिंग क्या किया गया है, वेस्ट टू ईस्ट में डिवाइड किया गया है। Between which two rivers in Punjab Himalaya located. तो देखो यहाँ पे लिखा गया Indus and Sutlej. Indus and Sutlej क्या है, जो हिमालय रिवर्स हैं, टू रिवर्स है, ठीक है। मेंशन एनी टू फीचर्स, तो यहाँ से आप लिखेंगे they are known as the, यहाँ से लेकर थर्ड का आंसर आप यहाँ तक लिखेंगे कि they are known as the Purvanchal and the east hills of mountain. These hills running from the north eastern state are mostly composed of strong sandstone which sediment rock covered with the dense forest, the mostly run in the parallel range the valley.
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन जो कि खंड च मतलब सेक्शन ऐप दिया गया, मैप बेस्ड क्वेश्चन है। विश्व में राजनीतिक मानचित्र में ए और बी दो लक्षण अंकित किए गए हैं। इन लक्षणों को निम्नलिखित जानकारी की सहायता से पहचानिए और सही नाम पर मानचित्र पर सीधी रेखा दी गई है। एक है मित्र राष्ट्र, एक है धुरी राष्ट्र। एक बार इंग्लिश में रीड करते हैं। Two place A and B are mark in the outline political map of the world. Identify these places with the help of the following information. Write their correct name on the line and mark the name. Allied nation and and Axis power. देखो यहाँ पे फर्स्ट हम थर्टी फर्स्ट का क्वेश्चन वर्ल्ड मैप पे दिया गया है। यहाँ पे यहाँ पे हमें देखना है कि जो ए पॉइंट है वो क्या है और जो बी पॉइंट है वो क्या है। तो ए पॉइंट क्या हो जाएगा, यहाँ पे इंग्लैंड हो जाएगा, और जो बी पॉइंट है वो क्या हो जाएगा, वो टर्की हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा, टर्की। तो एक एलिन और एक एक्सिस पावर आपको यहाँ पे बतानी थी, ए एंड बी का आंसर हो जाएगा। अब ऐसा ही मैप एक और दिया गया है, देखो जो कि है इंडिया मैप। देखो क्या कहा गया है यहाँ पे 37.2 दिया गया है, भारत के राजनीतिक रेखा मानचित्र में निम्नलिखित में से किन्हीं तीन को उपयुक्त चिन्हों से दर्शाइए और नाम बताइए। तो मैं आपको ये सारे ही करवा दूंगी, लेकिन आपको इनमें से जब एग्जाम में आएगा तो तीन करना है क्योंकि थ्री मार्क्स का है। फर्स्ट है हिमाचल प्रदेश, अनाईमुडी, बी पर इनाईमुडी, सी पर बिहार, डी पर कोंकण और ई पर वुलर झील। तो ये सारे आपको बताने हैं जो इंडिया का मैप दिया गया है। देखो यहाँ पे दिखाती हूँ, तो आप इसका सीक्वेंस याद कर लीजिए। Himachal A Himachal Pradesh, B Anamudi, C Bihar, Konkan और वुलर झील। तो देखो यहाँ पे मैप दिया गया है, ये देखो ये इंडिया का मैप है। इस मैप में आपको क्या करना है, ये सभी चीजें बतानी है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको दिखाती हूँ, कलर चेंज कर देती हूँ थोड़ा सा। देखो ये हो जाएगा ए, जिसमें क्या कहा गया था, ए में क्या कहा गया था, अरुणाचल प्रदेश। ए में क्या कहा गया था, अरुणाचल प्रदेश। तो ये हो जाएगा ए अरुणाचल प्रदेश। बी में था अनाईमुडी, तो बी हो जाएगा अनाईमुडी। सी में था बिहार, तो ये हो जाएगा बिहार। डी में था कोंकण, तो डी हो जाएगा कोंकण। और ई में था वुलर झील, तो ये हो जाएगा ई। तो इन्हीं पॉइंट्स को आपको क्या करना है मैप में, इनमें से किन्हीं थ्री पॉइंट्स को आपको क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है। तो अभी हमने 37.2 क्वेश्चन कर लिए। इसके बाद जो पेपर है वो दृष्टिबाधित मतलब कि ब्लाइंड्स के लिए है, उसमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, आप एक बार देख सकते हैं। देखो हमारा question paper कंप्लीट हो गया है। अभी यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस रह गए हैं जो तीन चार क्वेश्चन।
तो आइए स्टार्ट करते हैं पार्ट टू का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ। तीन नंबर के क्वेश्चंस हैं ये सारे क्वेश्चंस। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ में क्या कहा गया है, औपनिवेशिक सरकारें चारागाह भूमि को कृषि भूमि में क्यों परिवर्तित करना चाहती थी। Why did colonial government want to convert pasture into the agriculture land. देखते हैं इसका आंसर हम। भूजस्व औपनिवेशिक सरकार के वित्त मुख्य स्रोत था। खेती का विस्तार करके यह अपने राजस्व संग्रह को बढ़ा सकता था। इससे अधिक जूट, कपास, गेहूं, अन्य कृषि उपज होगी जो इंग्लैंड में आवश्यक थी। औपनिवेशिक अधिकारों के लिए अनुपजाऊ भूमि अनुत्पादक होती थी, क्योंकि इससे न तो राजस्व न ही कृषि उपज का उत्पादन होता था। इसे बंजर भूमि के रूप में देखा गया है जिसे खेती के तहत लाने की ज़रूरत थी। तो देखो क्यों कह रहे हैं ऐसा कि इससे अगर उसको लैंड को चेंज कर दिया जाएगा तो एक तो टैक्स बढ़ेगा, राजस्व बढ़ेगा, ऊपर से कृषि उपज में भी बढ़ावा होगा। अगर ऐसा नहीं किया गया तो क्या होगा, उसमें मतलब उपजाऊ नहीं बन पाएगा। Land revenue was the main source of the finance of the colonial government. By expanding cultivation, it could increase its revenue collection. It would get more jute, wheat and other agriculture produce that was required in England. Uncultivated land appeared unproductivity to the colony official as the producer neither revenue nor agriculture produce. It was seen as wasteland that need not to be brought under cultivation. It was seen as wasteland that need to be brought under cultivation. मतलब यही बात कही जा रही है कि अगर यूज़ नहीं किया जाएगा उसको, तो अगर चेंज नहीं किया गया तो प्रोडक्टिविटी नहीं होगी, प्रोडक्टिविटी नहीं होगी तो वो क्या रह जाएगी, इसीलिए एग्रीकल्चर प्रोडक्ट उसमें चेंज किया गया है उसको। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन हम ट्वेंटी फिफ्थ कर चुके हैं। इसका सेकंड क्वेश्चन देखिए, वन कानून में घुमंतु चरवाहों के जीवन को कैसे प्रभावित किया? How was the life of forester affected by the passing of forest laws? देखते हैं हम इसका आंसर। औपनिवेशिक शासन के तहत पशुपालकों के जीवन में नाटकीय बदलाव आया। उनके चारागाह सिकुड़ गए, उनकी आवाजाही नियंत्रित हो गई, उन्हें राजस्व देना पड़ा, वह जो राजस्व देना पड़ता था वह भी बढ़ गया। उनके कृषि भंडार में गिरावट आई और उनके व्यापार और शिल्प पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। तो देखो क्या कह रहे हैं, पशुपालकों के जीवन में किस तरह से बदलाव आया। उनके चारागाह जो वो चराने जाते थे गायों को या जानवरों को जो भी चराने जाते थे वो कम हो गए, उनकी आवाजाही को नियंत्रित कर लिया गया और जो टैक्स दे रहे थे वो और भी बढ़ गया, जो टैक्स पहले दे रहे थे वो और भी बढ़ गया। और उसके अलावा जो कृषि भंडार थे उनमें भी गिरावट आई, उसके व्यापार में शिल्प और उनके व्यापार पर प्रतिकूल मतलब उनका नेगेटिव इफेक्ट पड़ा। Under colonial rule, the life purchases changed dramatically. Their grazing ground shrunk and the movement there was regulated. The revenue had to pay increased. Their agriculture stock declined and their trades and craft were adversely affected. उनके जो ट्रेड्स थे, क्राफ्ट थे, वो भी क्या हुए, बुरी तरह से प्रभावित हुए और उनको जो रेवेन्यू था वो भी क्या हुआ, उनका बढ़ गया और उनकी मूवमेंट को भी कंट्रोल कर लिया गया। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जिसके आपको आ, याद करना थोड़ा ये आसान हो जाए। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26, प्रवास के कारणों की व्याख्या कीजिए। Explain the reason of migration. तो माइग्रेशन किसे कहते हैं? एक जगह से दूसरी जगह के जाने को हम माइग्रेशन कहते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह जब कोई माइग्रेट कर जाता है, चला जाता है, तो उसके रीज़न क्या हो सकता है? सबसे मेन रीज़न तो इसके अंदर यही होता है कि जब क्या किया जाए, जब कोई जॉब के लिए, जब किसी को खाना नहीं मिलेगा, खाना लेने के लिए जॉब के लिए जब एक जगह से दूसरी जगह जाएगा तो उसे माइग्रेशन या प्रवास कहा जाता है। यही इसका मेन रीज़न होता है जो मतलब जॉब के लिए। इसके अलावा सुविधाओं के लिए कह सकते हैं कि सुविधाओं के लिए भी कोई माइग्रेट कर जाता है, पढ़ाई के लिए माइग्रेशन हो सकता है, एजुकेशन इसके अंदर आ सकता है। तो इस तरह से काफ़ी कुछ आप इसके अंदर लिख सकते हैं। यहाँ पे जो बता रही हूँ आपको हिंट दे रही हूँ, आप इसको थोड़ा एक्सप्लेन करके अपने शब्दों में लिख सकते हैं। देखो, employment opportunity are the most common reason due to to which people migrate. Except this lack of opportunity, better education, construction of dams, globalization, natural disaster, food and drought are sometime crop failure force villagers to migrate to cities. देखो अनएम्प्लॉयमेंट में एम्प्लॉयमेंट मतलब जॉब की सर्च के लिए तो फर्स्ट रीज़न है। इसके अलावा कभी बाढ़ आ जाती है, अकाल पड़ जाता है, उस रीज़न से भी लोग क्या करते हैं, विलेज से सिटीज की तरफ माइग्रेट कर जाते हैं। रोजगार के अवसर में सबसे आम कारण है जिसके कारण लोग पलायन करते हैं, मतलब एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट होते हैं। इसके अलावा अवसरों की कमी, बेहतर शिक्षा, बांध का निर्माण, वैश्वीकरण, प्राकृतिक आपदा और कभी-कभी फसल की विफलता ने भी ग्रामीणों को शहरों की ओर पलायन करने के लिए मजबूर कर दिया है। तो मेन कारण रोजगार हो सकता है, इसके अलावा आप कुछ भी इसके अंदर ऐड ऑन कर सकते हैं। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं, खाद्य सुरक्षा को किसी भी देश के लिए क्यों आवश्यक है? Why is food security is necessary for any country? खाद्य सुरक्षा यह सुनिश्चित करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि सभी के पास खाने के लिए पर्याप्त हो और परिवार अपने जीवन को सुरक्षित रखने की चिंता किए बिना अपने समुदायों का निर्माण कर सके। मतलब देखो, सबसे पहले खाद्य सुरक्षा का मतलब ही है कि सबके पास खाने के लिए चीज़ें होनी चाहिए, खाने का कोई भूख से ना मरे, सबके पास क्या होना चाहिए, खाना होना चाहिए। भूखमरी, कुपोषण संबंधित स्वास्थ्य जैसे कई मुद्दों को हल करने के लिए वैश्विक जरूरत को पूरा करने के लिए अगले वर्षों में खाद्य उत्पादन को दुगना करना होगा। तो अब इन ये देखो, अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो बहुत सारी कमियां हैं, भूखमरी, कुपोषण आदि बहुत सारी स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं हैं। तो इनके अगले दो तीन वर्षों में इनको कम, मतलब दुगना, अगर हम खाद्य को दुगना कर दें तो इन सब कमियों को दूर किया जा सकता है। Food security is very important to ensure that everyone has enough to eat and families can build their communities without worrying about security of their life. To meet global needs, food production must be double in the next year in the order to solve many issues such as starvation, malnutrition and association health. Starvation मतलब कि भूखमरी, मॉलन्यूट्रिशन मतलब कि कुपोषण, जब पूरी तरह से खाना नहीं मिलता है, और हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज को दूर करने के लिए लगभग दो साल का टाइम मांगा है। अगर खाने को हम फूड को डबल कर देते हैं तो इन सब चीज़ों से हमारे निपटारा मिल सकता है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 27 शायद हमारा रह गया था, समानता के अधिकार का विश्लेषण कीजिए, analyse the right of equality. तो राइट ऑफ इक्वालिटी का मतलब है कि हर तरीके से समानता का अधिकार। Right to equality is the one of the six fundamental right in the Indian constitution. In include equal before law, prohibited of discrimination of ground or races, religion, gender and the caste of birthplace to including equality opportunity to matter of the employment, abolishes untouchability and tiles. देखो क्या कहा गया कि सिक्स फंडामेंटल राइट है और इसमें क्या कहा गया, लॉ की होनी चाहिए, डिस्क्रिमिनेशन होना चाहिए, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है उसके अगेंस्ट, जन्म, कास्ट, जेंडर के अगेंस्ट हमेशा क्या होनी चाहिए, समानता होनी चाहिए। उसी को हम क्या कहते हैं, लॉ ऑफ इक्वालिटी। मतलब कि सभी के अंदर, चाहे वो किसी भी धर्म, जाति, किसी कहीं पे भी जन्म लिया हो, कैसी भी उसकी जॉब हो, हर चीज़ में उसको क्या होना चाहिए, कोई छुआछूत या भेदभाव नहीं होना चाहिए, उसके अंदर समानता का अधिकार होना चाहिए। समानता का अधिकार भारतीय संविधान के छह मौलिक अधिकारों में से एक है। इनमें से कानून में समक्ष, समक्ष समानता, जाति, धर्म, लिंग, जाति या जन्म के स्थान पर भेदभाव निषेध शामिल है, मतलब भेदभाव नहीं किया जा सकता। इसमें रोजगार के मामलों में अवसर की समानता, सबको रोजगार की अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, अब संप्रेषणता और उपाधियों का भी उन्मूलन भी शामिल है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 हम कर चुके हैं। 29, आपके विचार में भारतीय न्यायपालिका स्वतंत्र क्यों है, कारण बताइए। Why do, why do you think that the Indian judiciary is independent, give reason. तो देखो क्यों है, क्योंकि कानून बनाने का अधिकार सबके पास, कानून बनाने और मौलिक अधिकारों को लागू करने के कार्य करने के लिए स्वतंत्र न्यायपालिका आवश्यक है। कि देखो कानून सबके लिए सेम हो, मौलिक अधिकारों, सभी के मौलिक अधिकारों की रक्षा हो, इससे क्या हो, इसके लिए जो न्यायपालिका है वो स्वतंत्र होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अमीर के लिए अलग कानून हो और गरीब के लिए अलग कानून हो। जब वो ज-, कोर्ट में जा रहे हैं तो सब इक्वल है, वहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है कि किसी के भेदभाव नहीं किया जा सकता उनके बीच में। एग्जैक्ट जो बात है वही बात होगी, मतलब कि जो रा-, कानून तो कानून सबके लिए एक है। एक न्याय प्रक्रिया की बाहरी प्रभावों से बचाने के इरादे रखता है, मतलब न्याय प्रक्रिया कैसी होनी चाहिए, उसको बाहरी भ-, अ, कोर्ट के बाहर वो क्या है उससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि बाहर क्या है। किसी भी कारण से अदालत में जाने वाले सभी व्यक्तियों को पूर्ण कानूनी सुरक्षा प्रदान करता है, मतलब उन्हें पूर्ण सुरक्षा होती है कि उनके साथ सही व्यवहार किया जाएगा, उनके साथ में सही उनको न्याय दिलाया जाएगा, जहां गलती है उसको सजा दी जाएगी, चाहे वो कोई भी क्यों ना हो, और जो सही है उसे, अ, उसे किसी भी कीमत पर, अ, सजा नहीं दी जाएगी। In independent judiciary is necessary to carry out the function of upholding the law and enforcing fundamental right. वही देखो वही बात है यहाँ पे। It tend to shield the judicial process the external influence and the provide full legal protection to all individually going to court for whatever reason. किसी भी रीजन से अगर वो कोर्ट गया है तो उसको ज-, सही मिलेगा, मतलब न्याय मिलेगा, यही वाली बात है। और बाकी बाहरी प्रभावों से बचाने के लिए क्या किया गया है, कोर्ट को जो जुडिशरी है वो उसको क्या कहा गया है, इंडिपेंडेंट माना गया है।
अब हमारा जो खंड, अ, सी था, सेक्शन सी, वो कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट सेक्शन कर रहे हैं सेक्शन ई। हम सेक्शन ई जो है वो पहले ही कर चुके हैं। सेक्शन जो है अब हम करने वाले हैं घ सेक्शन या डी सेक्शन अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी। यहाँ पे सभी पाँच नंबर के क्वेश्चन है और हर क्वेश्चन में ऑप्शन दिया गया है। हर क्वेश्चन में आप देखेंगे कि दो क्वेश्चन दिए गए हैं और ये बहुत अच्छे मतलब लेंदी क्वेश्चन होंगे थोड़े से, लेकिन यहाँ पे अच्छे से करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, भारत के प्रधानमंत्री की शक्ति का वर्णन कीजिए, describe the power of the president. तो देखिए भारत का राष्ट्रपति की शक्तियों को निम्नलिखित है। देखो शक्ति क्या क्या कहा गया है उसके बारे में हम देखते हैं। राष्ट्रपति देश में सभी राजनीतिक संस्थाओं समग्र कामकाज का पर्यवेक्षण करते हैं, सुपरविजन करते हैं, ताकि वे राज्य के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए सद्भाव से काम कर सके। मतलब कि उनके पास में क्या है, हर एक काम को जो सुपरविजन करने का काम जो है वो किसके पास में है, राष्ट्रपति के पास में होता है, जिससे कि जो राज्य काम कर रहे हैं वो भी अपना काम सही तरीके से कर सके। सभी सरकारी गतिविधियां राष्ट्रपति के नाम पर होती है। सरकार के सभी कानून और प्रमुख नीतिगत फैसले उनके नाम से जारी किए जाते हैं। तो जितनी भी गतिविधियां होती हैं, सरकारी जितने भी काम किए जाते हैं वो भी किसके द्वारा किए जाते हैं, राष्ट्रपति के द्वारा किए जाते हैं। उनके फैसले मतलब उन्होंने जो कह दिया राष्ट्रपति ने कि इस तरह से ही सरकारी काम किया जाएगा तो वो उन्हीं के नाम से किया जाता है। सभी प्रमुख नियुक्तियां राष्ट्रपति के नाम से होती है। इसके अलावा प्रमुख न्यायाधीश, सर्वोच्च न्यायालय, राज्यों के उच्च न्यायालयों, न्यायाधीशों, राज्यों के राज्यपाल, चुनाव आयुक्त आदि, देश के राजदूतों आदि नियुक्ति शामिल है। तो देखो क्या कह रहे हैं कि जितने भी नियुक्तियां जो कि अपॉइंटमेंट्स किए जाते हैं, चाहे वो मुख्य न्यायाधीश का हो, सर्वोच्च न्यायालय का हो, न्यायाधीशों का हो, राज्यपालों का हो, चुनाव आयुक्तों का हो, वो किसके द्वारा किया जाता है, राष्ट्रपति के द्वारा। जितनी भी अंतर्राष्ट्रीय संधियां और समझौते, इंटरनेशनल जितने भी काम है वो भी राष्ट्रपति की सहमति से ही होते हैं। राष्ट्रपति भारत के रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर होता है। जो राष्ट्रपति है वो भारत के रक्षा बलों का जो डिफेंस, अ, हमारी कमेटी है उसके क्या है, सर्वोच्च कमांडर होते हैं। जो भी काम डिफेंस, अ, करती है वो किसके, अ, कहने पर करती है, सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति के कहने पर करते हैं। तो मतलब मेन जो राष्ट्रपति का बहुत पावरफुल, आप इस तरह से लिखते हो, बहुत पावरफुल है, बहुत पावर्स होती है देश में किसी भी काम को करने में। देखते हैं आगे। The president supervision the overall function of the all political institution in the country of so that the operate in harmony of achieve the objective of the states. All government activity take place in the name of the president. All law major policy decision to the government of the issued her name. जितनी भी पॉलिसीज जो चलाई जाती है अलग-अलग, चाहे गरीबों के लिए किसी भी चीज़ के लिए, एजुकेशन के लिए, वो किसके द्वारा चलाई जाती है, प्रेसिडेंट के द्वारा। All major opportunity, all major appointment are made by the name of the president. जितने भी अपॉइंटमेंट्स होते हैं वो किसके द्वारा दिए जाते हैं, प्रेसिडेंट के द्वारा। These include the appointment of the chief justice of India, the जज of Supreme Court and the High Court of the state, the government of the state and the election commissioner, ambassador of the countries. मतलब जो भी मेन हाई, अ, कोर्ट्स के अंदर जो जज हैं वो सारे के कौन, अ, कर सकते हैं, कौन अपॉइंट कर सकते हैं, president. All international treaties and agreements are the made of the name of the president. The president is the supreme commander of the defence force of India. Defence force of India जो भी उसके सुप्रीम है वो कौन है, प्रेसिडेंट है।
आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जिससे कि इजी हो जाएगा आपको बाद में लर्न करना भी, समझ भी लीजिए और यह वीडियो को पॉज करके आप एक स्क्रीनशॉट अच्छे से ले सकते हैं। अब हम देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। भारत के प्रधानमंत्री की शक्तियों का वर्णन कीजिए। Describe the power of the prime minister of India. तो देखते हैं इसका आंसर हम। ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अच्छे से इसको आपको समझना जरूरी है। प्रधानमंत्री के पास सरकार के प्रमुख रूप से कई शक्तियां हैं। वह मंत्रिमंडल की बैठकों की अध्यक्ष करता है, वह अन्य मंत्रियों को कार्य सौंपता है, मतलब मेन मंत्रिमंडल की जो बैठक होती है उसकी अध्यक्षता करते हैं। मंत्रियों को जो कार्य दिया जाता है वो कौन देते हैं? प्रधानमंत्री देते हैं। उनके पास मंत्रियों को बर्खास्त करने की भी अधिकार है, मतलब वो किसी भी मंत्री को अपनी कैबिनेट से निकाल भी सकते हैं कि ये इसी काम नहीं करेगा। और यदि प्रधानमंत्री इस्तीफा देता है तो वो इस्तीफा पूरे मंत्रालय का होता है। प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल का शक्ति शक्तिशाली सदस्य होता है। प्रधानमंत्री की शक्ति इतनी बढ़ गई है कि संसद लोकतंत्रों को कभी-कभी सरकार का प्रधानमंत्री रूप भी कहा जाता है। मतलब कि मेन हेड ऐसा कहा जाता है कि प्रधानमंत्री है, एक्चुअली होते राष्ट्रपति हैं, लेकिन मेन इतनी पावर इंडिया में दी गई है कि वही क्या लगते हैं, प्रधानमंत्री का जैसे हेड माना जाता है। The prime minister has several power as the head of the government. He chair cabinet meeting and assign work to other minister. He also has the power of dismiss, dismiss minister. The minister resign, the entire minister is supposed to be resign. The prime minister is the most powerful member of the cabinet. अगर देखो प्राइम मिनिस्टर रिजाइन कर देता तो पूरी मेंबर जो है उनके कमेटी के वो भी क्या करेंगे, रिजाइन कर देंगे। The prime minister is the most powerful member in the cabinet. The power of the minister has increase so much parliament democracy are some time called the prime minister form of government. अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 31। हम ये कर चुके हैं क्वेश्चन, अच्छे से समझ लीजिएगा। मेरे चैनल पर आपको सभी sample paper मिल जाएंगे, आप रिवीजन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 देखते हैं, वैश्विक निर्धनता परिदृश्य पर चर्चा कीजिए। Discuss the global poverty scenario. देखिए क्या कहा गया है। हालांकि अब देखो इसमें आपको विश्व की गरीबी की में जो दिक्कत आई है, विश्व की गरीबी के बारे में बताना है कि एक्चुअल में विश्व की गरीबी क्या थी उसके बारे में आपको यहाँ पर पूरा बताना है। देखो क्या कहा गया है, हालांकि वैश्विक गरीबी में काफ़ी कमी आई है, हालांकि वैश्विक गरीबी में काफ़ी कमी आई है, यह बड़े क्षेत्रीय अंतरों के साथ चिन्हित है। तेजी से आर्थिक विकास और मानव संसाधन विकास में निवेश के परिणामस्वरूप चीन, दक्षिण पूर्वी एशियाई में काफ़ी गरीबी आई है। चीन में गरीबों की संख्या चीन में गरीबों की संख्या 201 में 212 मिलियन हो गई। देखो क्या कहा जा रहा है कि चीन में गरीबों की संख्या क्या थी, 606 से घटकर क्या हो गई है, 212 हो गई है। दक्षिणी एशिया जैसे भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, भूटान में भी क्या हुई है, गिरावट, इतनी तेजी गिरावट नहीं है। मतलब कि यहाँ पे कहा क्या जा रहा है इनको समझो कि जो गरीबी है वो चीन में बहुत जल्दी कम हुई है, जबकि एशिया में भारत पाकिस्तान की बात करते हैं तो इतनी जल्दी कम नहीं हुई है। बल्कि हम अफ्रीका की बात करते हैं तो वो एक फोर्टी वन प्रतिशत से बढ़कर फोर्टी प्रतिशत हो गई, बढ़ गई है। और अमेरिका की बात करते हैं तो वहाँ पे गरीबी का अनुपात क्या है, समान है। रूस जैसे कुछ समाजवादी देशों में गरीबी फिर से उभर कर आई है। तो चीन में क्या हुई है, गरीबी कम हुई है, जबकि दक्षिणी एशिया, भारत, पाकिस्तान में इतनी कमी नहीं आई है गरीबी में। लेकिन अगर सहारा की बात करते हैं तो वहाँ 41 से बढ़कर 46 हो गई है। अमेरिका में जो गरीबी है, गरीबी का अनुपात वैसा ही है। और वापस से अब क्या कह रहे हैं, कुछ समाजवादी देशों में गरीबी बढ़कर आ रही है। तो यहाँ पे हमें गरीबी के बारे में बताना है और पूरे विश्व के अकॉर्डिंग कि पूरे विश्व में किस तरह से गरीबी बढ़ रही है, कितना परसेंट हो रहा है, उसको समझाना है इसमें। अब इसको और इलेबोरेट करके लिख सकते हैं और इसके अंदर लाइंस ऐड कर सकते हैं। मेन मेन पॉइंट मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं, आप स्क्रीनशॉट लीजिए और उसको समझ के अच्छे से समझिए और उसको लर्न कीजिए। तो मेन बात है देखो क्या है, चीन में गरीबी क्या हुई है, कम हुई है, भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका में बराबर सी है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं आया है, ठीक है। अब इंग्लिश में देखिए, although there has been the sustained reduction of the global poverty, it is marked the great regional difference. Poverty decline sustained in China, South Asia countries are result of the rapid economic growth and investment in human resource development. अब इसका रीजन क्या है, इकोनॉमिक ग्रोथ और इन्वेस्टमेंट, ह्यूमन इन्वेस्टमेंट के कारण क्या हुई है, जो पॉवर्टी है वो कम हुई है। Number of the poor in China has come down the 606 million in 1981 and two zero one two one two million of 201. In the countries South Asia, Pakistan, Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, Bhutan, decline has been rapid. In sub-Sahara Africa, poverty in the rose from 41% in 1981 to 46% 2001. In Latin America, the ratio poverty remained the same. Poverty has also reversed in some of the former socialist countries like Russia. तो यहाँ पे आपको पूरा वर्ल्ड की पॉवर्टी के बारे में एक्सप्लेन करना है, कुछ भी ऐड कर सकते हैं इसके अंदर, बस थोड़ा सा थ्योरेटिकली अपनी बुक को एक बार रीड कर लीजिए आप इसके अंदर। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं क्या कहा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में। भारत में निर्धनता के अंतर्राज्यीय समानता पर चर्चा कीजिए। Discuss the interstate disparity in India. मतलब अब यहाँ पे देखो, पहले हमने विश्व के बारे में बताया था, गरीबी के बारे में, अब हमें क्या बताना है, इंडिया में गरीबी के बारे में बताना है कि इंडिया में क्या दिक्कत है, क्या क्यों ये प्रॉब्लम हो रही है निर्धनता की। तो देखो अलग-अलग राज्य का हम यहाँ पे लेंगे, प्रत्येक राज्य में गरीबी का अनुपात समान नहीं है। हालांकि 70 के दशक की शुरुआत में हर राज्य में गरीबी में गिरावट आई है, लेकिन गरीबी को कम करने की सफलता की दर अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग रही है। 20 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश में गरीबी अनुपात 26 के राष्ट्रीय औसत स्तर से कम है। अन्य में गरीबी अनुपात राष्ट्रीय औसत दर से अधिक है।
देखो क्या यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि अलग अलग, देखो जब शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ के सत्तर के दशक की यहाँ पे बात हो रही है, उस समय जो गरीबी थी वो लगभग सब में बराबर थी, लेकिन क्या हुआ है, कुछ में बढ़ी है कुछ में कम हुई है। जिसमें से क्या है, कुछ ऐसे हैं जहाँ पे अभी तक नहीं बढ़ी है। देखो इसमें क्या कहा गया, उड़ीसा और बिहार में सैंतालीस से तैंतालीस, सैंतालीस और तैंतालीस प्रति केंद्र गरीबी अनुपात साथ में दो गरीब राज्य बने हुए हैं। देखो क्या कहा जा रहा है कि उड़ीसा और बिहार सैंतालीस और तैंतालीस प्रतिशत वहाँ पे इतनी गरीबी है कि जो सबसे गरीब राज्य बने हुए हैं। इनमें राज्यों में ग्रामीण शहरी दोनों ही तरह की गरीबी काफ़ी अधिक है। जम्मू कश्मीर पंजाब में सबसे अधिक गरीबी दर है, सबसे कम मतलब जम्मू एंड कश्मीर और पंजाब में क्या है 3.5 और 6 परसेंट गरीबी दर है, मतलब कि वहाँ पे गरीब लोग सबसे कम हैं। दूसरी ओर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरल, पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों में भी गरीबी के उल्लेखनीय गिरावट आई है, जो गरीबी दर है। खाद्यान्न का सार्वजनिक वितरण, मानव संसाधन विकास पर ध्यान, उच्च कृषि विकास और भूमि सुधार के उपाय हेतु इनमें गिरावट, जो गरीबी में गिरावट के प्रमुख जिम्मेवार कारक हैं। The proportion of the poor is not the same in the every state. Though there has been a decline in poverty in every state from the every 70th, early 70s, the success of rate reduction of poverty has varied the state to state. In 20 state union territories, the poverty ratio is less than the national average of 26. क्या कह रहे हैं कि स्टेट टू स्टेट ये अलग-अलग है कि किसी में जो गरीबी है वो जल्दी से कम हुई है, किसी में गरीबी अभी तक है, तो ये कहा गया है। देखो आगे क्या कहा गया, in other the poverty ratio are higher than the national average. Among these, Odisha and Bihar continue to be the two poorest state. The poverty ratio is 47 and 43% respectively. तो उड़ीसा एंड बिहार में जो पॉवर्टी रेशियो है वो 47 एंड 43% है, जिसकी वजह से ये दो स्टेट हैं जो सबसे ज़्यादा पुअरेस्ट हैं। Both rural and urban poverty are quite high in this state, चाहे वो शहरी हो चाहे वो ग्रामीण हो, दोनों ही जगह क्या है पॉवर्टी दिखा गया है। Jammu and Kashmir and Punjab the lowest poverty rate 3.5 and 6 respectively. Jammu और कश्मीर में 3.5 और 6 मतलब सबसे कम गरीबी है वहाँ पे। ऑन द अदर हैंड देखो क्या कहा गया है, on the other hand state like Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Gujarat, Kerala, West Bengal have also show a significant decline in poverty. Public distribution of the food grains, focus of human resources development, high agriculture development and land reform measure are the some of the factors responsible for the decline poverty in the state. Poverty in these states. आप स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिएगा एक, जिससे कि आपको समझ में आ जाए, याद करना आसान हो जाए। जो यहाँ पे डाटाज दिए गए हैं उनको थोड़ा फिगर आउट कीजिएगा आप। अब देखते हैं next question, question number next 32 question, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। Write a brief note of a tropical उष्णकटिबंध वर्षा वनों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए।
अब यहाँ पे देखते हैं हम इसका इंग्लिश में एक बारी। Write a brief note of tropical evergreen forest. Tropical evergreen ऐसे फॉरेस्ट जहाँ देखो जहाँ पे पानी ज़्यादा होगा, बरसात ज़्यादा होगी, उसे क्या कहेंगे? ट्रॉपिकल। भारत में उष्णकटिबंधीय नम सदाबहार वन आमतौर पर 200 सेमी से अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में या तापमान जहाँ पे 15 से 30 डिग्री सेल्सियस तापमान वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ये पृथ्वी की सतह से लगभग सात हिस्से पर कब्जा किए हुए हैं। वे ज़्यादातर भूमध्य रेखा के पास पाए जाते हैं। ये वन घने तथा बहुस्तरीय होते हैं। यह घने बहुस्तरीय वन जिसमें कई प्रकार के जीव वनस्पतियां शामिल है। ये वन भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। यह वन पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढलानों पर पाए जाते हैं। तो जहाँ पे ज़्यादा वर्षा है ना, जहाँ पे टेम्परेचर कम है, वहाँ पे ये, ये जो फॉरेस्ट है होता है। The tropical wet evergreen forest in India usually found in the area receiving more than 200 centimetre in rainfall having a temperature of the 50-30 degree Celsius. They occupy 7% of the earth's surface. They are found mostly near the equator. These forests are dense multi-layered. These are the dense multi-layered forests are comprised several kind of fauna and flora. These forests are found in the region having heavy rainfall. These forests are found on the western slope of the Western Ghat. Next देखिए, कंटीले वन तथा झाड़ियों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। Write a brief note of thorn forest and bushes. देखो थॉर्न फॉरेस्ट मतलब कि जो रेगिस्तान में उगते हैं, तो देखो क्या 70 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में कंटीले जंगल झाड़ियां पाई जाती है। इन वनों में पाई जाने वाली प्रमुख प्रजातियां बबूल, कैक्टस, यूफोर्बिया और ताड़ है। नमी प्राप्त करने के लिए पेड़ बिख-, पेड़ बिखरे हुए होते हैं, उनकी जड़ें मिट्टी की गहराई तक जाती है। जल संरक्षण के लिए तने रसीले होते हैं, इनका तना हरा होता है, पत्तियां कांटों में होती है, इसीलिए तो कंटीले कहते हैं ना इनको, पत्तियां कांटों में होती है। और इनमें फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण की दर बहुत कम होती है। और इस, इस तरह से आप इसके अंदर लिख सकते हैं। जड़ें गहरी क्यों होती है? क्योंकि ऊपर तो पानी है नहीं, तो पानी लेने के लिए जड़ें जमीन में गहराई तक पहुंच जाती है। देखो the thorn forest has, uh, scrubs are the found in the region where the less than 70% rainfall. तो कौन सा होता है? डेजर्टिक एरिया, रेगिस्तान जहाँ होते हैं वहाँ पे मोस्टली थॉर्न फॉरेस्ट मिलते हैं। और यहाँ पे पानी क्योंकि है ही कम बिल्कुल, तो प्लांट्स कैसे लगेंगे जब कम पानी में रह सके। लीव्स कैसे कन्वर्ट हो जाती है, स्टोन लीफ कैसे थॉर्न में कन्वर्ट हो जाती है। The main plant species found in the forest are acacia, cactus, euphorbia, palm. Trees are scattered and have long root penetrating, penetrating deep into the soil in water get moisture. पानी मॉइस्चर लेने के लिए जो सोइल है वो जो वो, अ, रूट है वो अंदर गहराई तक चली जाती है। The stem are succulent to the conserve water. पानी को बचाने के लिए जो स्टेम है वो कैसा हो जाता है, मतलब थोड़ा पानी से भर जाता है, सुकुलेंट हो जाता है। मतलब यहाँ पे जो भी रेगिस्तान में प्लांट्स होते हैं उनको थोरेंस प्लांट कहते हैं। उस, उन प्लांट का एग्जांपल लेके आप इस तरह के क्वेश्चंस लिख सकते हैं, आपको मेन मीनिंग पता होना चाहिए। अब देखते हैं 33 क्वेश्चन, कार्ल मार्क्स के प्रमुख विचारों की व्याख्या कीजिए। Explain the main idea of Karl Marx.
देखो कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स ने तर्क दिया कि औद्योगिक राज पूंजीवादी था, पूंजीपतियों के पास कारखानों में निवेश की गई पूंजी थी और पूंजीपतियों का लाभ श्रमिकों द्वारा उत्पादित किया जाता था। जब तक यह लाभ निजी पूंजीपतियों द्वारा संचित किया जा रहा था तब तक श्रमिकों की स्थिति में सुधार नहीं हो सकता था। मजदूरों को पूंजीवाद और निजी संपत्ति के शासन को उखाड़ फेंकना था। मार्क्स का कहना था कि खुद को पूंजीवाद शोषण से मुक्त करने के लिए श्रमिकों को एक मौलिक समाजवादी समाज का निर्माण करना होगा जहां संपत्ति सामाजिक रूप से नियंत्रित हो। यह समा-, साम्यवाद समाज होगा। उन्हें विश्वास था कि पूंजीपतियों के पास संग, के साथ संघर्ष से मजदूरों की जीत होगी। साम्यवादी समाज भविष्य का स्वाभाविक समाज होगा। तो देखो यहाँ पे जो कार्ल मार्क्स थे वो क्या कह रहे थे, पूंजीवादी थी उनकी थॉट। उन्हें कहा भी कुछ मजदूर तो काम ही करते रह जाते हैं, उनके पास में क्या है, पूंजी आई नहीं पाती। जो अमीर है वो और अमीर होता जाता है, जो गरीब है वो उसी लेवल पर रह जाता है। हालांकि काम कौन करता है, काम मजदूर करता है। तो उन्होंने कहा मजदूरों को इसके लिए एक जंग लड़नी होगी, पूंजीपतियों के साथ संघर्ष करना होगा और उसी के बाद वो क्या कर सकते हैं, एक समाजवादी समाज का निर्माण कर सकते हैं जहाँ धन का बंटवारा जो है वो इक्वल होगा। अब देखो यहाँ पे क्या कहा गया, Karl Marx argued that the industry social was the capitalism owned by the capital invest in factory and the profit of capitalism was the produced by worker. The condition of worker could be not imp- improved as long as the profit was accumulated to private capitalizations. Work had been the overthrown the capitalism and rule of the private pop- property. Marx believed that the free of themselves from the capitalization exploitations, work had to construct a radically socialist society where all property was the social control. This would be communist socials. He was convinced that the work would triumph in the conflict with the capitalized. A communist society was the natural so- society of the future. तो देखो वही कहा जा रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट इसका हम क्वेश्चन देखते हैं, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या है, रूस में स्टालिन का समूहीकरण कार्यक्रम कैसे लागू हुआ? How was the Stalin collectivization programme implanted in Russia. देखो क्या कहा गया, स्टालिन का समूहीकरण कार्यक्रम। स्टालिन ने सभी किसानों को सामूहिक खेतों, कोल खोज में खेती करने के लिए मजबूर किया। सामूहिक खेतों में स्वामित्व में बड़ी मात्रा में भूमि औजार स्थानांतरित किए गए। किसान भूमि पर काम करते थे और सामूहिक लाभ को साझा किया जाता था। इस कार्यक्रम में भाग एक भाग के रूप में किसानों को सामूहिक खेतों पर एक साथ खेती करने के लिए मजबूर किया जाता, जिन्हें कोल खोज कहा जाता था। जिन किसानों और किसानों को सामूहिकता कार्यक्रम में आदेशों का विरोध किया, पालन करने से इनकार कर दिया, उन्हें कड़ी सजा दी गई और इनमें से कई देश को निर्वासित या निर्वासित कर दिया गया। देखो क्या कह रहे हैं कि स्टालिन ने क्या किया कि उन्होंने कहा कि भाई खेती तुम लोग करोगे, खेत है तुम्हारे, तुम लोग खेती करोगे, लेकिन जो उसका प्रॉफिट होगा ना वो क्या करेंगे, हम शेयर करेंगे, मतलब एक साझा करना पड़ेगा उसका लाभ, सामूहिक जो लाभ होगा उसको किसान भूमि पर काम करते थे और सामूहिक लाभ को साझा करते थे। इस कार और उन्होंने इस तरह का एक कार्यक्रम चलाया जिसे सामूहिकरण कहते हैं। सामूहिकरण में क्या कि अभी काम तो तुम करो लेकिन जो प्रॉफिट होगा उसे हम साझा करेंगे। तो इस बात का ऑब्जेक्शन था और जो इस बात को नहीं मानेगा उसको क्या दी जाएगी, punishment. Stalin collectively program Stalin force all the peasant cultivate in collective form kolkhoz. The bulk of the land and the implanted were transferred to the ownership to the collective form. Peasant work on the land and kolkhoz profit was shared as a part of the program. Peasants were forced to cultivate together and collective form of the work called kolkhoz. The peasant and the farmer who resist and refuse the follow of the order to perform collectivization program were punished several and many of them was even deported and exiled from the country. देखो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, तुमको ये बात माननी पड़ेगी कि भाई तुम काम तुम करो, उसका प्रॉफिट क्या करेंगे, शेयर करेंगे। एक प्रोग्राम बनाया जिसे कलेक्टिवाइजेशन प्रोग्राम कहा गया, और जो इसको नहीं मानेगा उसको क्या किया जाएगा, पनिशमेंट दी जाएगी या फिर क्या किया जाएगा, देश से बाहर निकाल दिया जाएगा। तो ये है sample paper. Thank you guys.